पर हर्यान के मुख्यमंत्री नायब सैनी समेत तमाम बड़ी नेताओं ने भी भारतिके के टीम को शिब काम नायब सैनी ने सोशल मेडिया एक्स पर पोस्ट कर लिखा एतिहासिक और द्वित्य श्यामदार विजय टीट्वेंटी वर्ल्ड कप दोहसर चौबिस जीतने के लिए भारतिके के टीम के सभी खिलाडियों को रिदय से बढ़ाई अग्स सभी देशवासी इस शांदार विजय पर जश्न मना रहे हैं हम सब को आप पर गर्व है वहीं हर्याना के नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र हुड़ा ने भी सोशल मेजर एक्स पर पोस्ट कर लिखा शांदार खेल दमदार खिलाडी भारतिके के टीम को सत्रहजाल के लंबे अंतराल के बाद दूसरी बार टीट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने पर धेरो बधाई पर गर्व है हर्याना के पूर्व डिप्टी सियम दुश्यंत चोटाला ने भी सोशल मेजर पर पोस्ट कर लिखा बुमराह की गिंदबाजी सुरे कुमार की कैच गजब टीम इंडिया कितना अच्छा खेली है मैच वी आर दे चैंपियोंस कॉंग्रेचुलेशन इंडिया अच्छों में एक बार देखने को मिलता है जस्प्रीत बुमराह और हादिक पांडिया ने दक्षण अफरीका से यह जीत चीन कर भारत वासियों को तोहफे में दी और बड़े मंच पर फिर से किंग कोहली का जलवा बधाई कप्तान बधाई हिंदुस्तान दिपेंदर इड़ा ने पूरा मैच दोस्तों के साथ देखा सिरसा लुकसभा सेट से कौंग्रिस सांसत कुमारी सेलजा ने लिखा इंडिया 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 टीम इंडिया को टी 20 वर्ल्ड कप 2024 जीतने पर दिल से बधाई दक्षण ऐफरीका के खलाप आपकी शानदार ज रहसूस कर रहा है जैहिंड बीजेपी नेता किरण चौधरी ने भी टीम इंडिया को बधाई दी और उने लिखा हिंड के सितारे भारतिये पुरोष क्रिकेट टीम को पूरे देश की तरफ से हारदिक बधाई वश्युभ काम नाए टी 20 विश्वकाप अपने नाम करने पर पूरे देश को आप पर गर्व है जैहिंड बधादी की भारतिक रिकेट टीम इतिहास रच चुकी है शैनिवार को रोहित शर्मा की कप्तानी में भारतिये टीम ने साउथ आफरिका को साथ रनों से हरा कर टी 20 का खताब जीता मैच में भारत ने टॉस जीत कर पहले खेलती हुए 20 ओवर में 7 विकेट खोकर 116 रन बनाए 177 रनों के लक्ष का पीछा करते हुए डक्षन एफरिका की टीम 20 ओवर में 8 विकेट खोकर 179 रनों पर धिर हो गई और 7 रनों से मैच हार गई